नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Nick Audience में। और अभी हमारे सामने है MG की न्यूली लॉन्च एक हैचबैक कार MG3। ये कार इंडिया के अंदर डायरेक्टली कॉम्पीट करने वाली है मारुति स्विफ्ट, मारुति बलेनो और Hyundai i20 जैसी कार्स के साथ में। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये कार उनसे एक कदम नहीं कई कदम आगे है, क्योंकि इस कार के अंदर हमें हाइब्रिड इंजन दिया जाता है, जिसकी वजह से ये कार प्रोड्यूस करती है 32 से लेकर 35 KMPL का शानदार माइलेज। सिर्फ इतना ही नहीं, बात करें अगर हम इस कार के फीचर्स और सेफ्टी के बारे में, तो इस कार के अंदर हमें वेंटिलेटेड सीट्स, 360 डिग्री कैमरा, इसके अलावा सेफ्टी की तरफ नजर डालते हैं तो adaptive cruise control, lane keep assist और भी कमाल के शानदार फीचर्स हमें इस कार में ऑफर किए जाते हैं। इसके अलावा सबसे ज़रूरी चीज़ जो हम इंडियंस के लिए सबसे ज़्यादा मैटर करती है वो है प्राइस। तो यहाँ पर आपको बता दूं, इसके बेस वेरिएंट की प्राइस 6 लाख से भी कम में स्टार्ट होने वाली है। तो कुछ भी मिस ना हो इसलिए वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। आज की वीडियो में हम इसकी technical specifications, price, launching date सभी चीज़ों के बारे में खुलकर बात करने वाले हैं। सबसे पहले शुरुआत करें कार की फ्रंट प्रोफाइल से, तो ये कुछ रहने वाली है कार की फ्रंट प्रोफाइल। एक स्पोर्टी और फ्यूचरिस्टिक डिजाइन एलिमेंट यहाँ पर फ्रंट में यूज किए गए हैं। बात करें हेडलैम्प्स की, तो यहाँ पर ऊपर की तरफ स्लीक से एलईडी डीआरएल्स, नीचे की तरफ ब्लू एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स और यहीं पर आपको इसके टर्न इंडिकेटर का सेटअप भी देखने के लिए मिल जाता है। इसके बोनट और बम्पर पर आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा कट एंड क्राइसिस लाइन्स का यहाँ पर यूज़ किया गया है। लोअर ग्रिल को भी देखेंगे तो ये भी कुछ इस तरीके के डिज़ाइन में रहने वाली है। सेंटर में बोनट पर मिलता है बड़ा सा MG का लोगो और इसी के नीचे प्लेस है इसका फ्रंट कैमरा, क्योंकि कार के अंदर में 360 डिग्री कैमरा ऑफर किया गया है। ये कुछ रहने वाली है कार की ओवरऑल साइड प्रोफाइल। काफी ज्यादा कट एंड क्राइसिस का यूज आपको यहाँ पर भी देखने के लिए मिलेगा। बात करें साइड मिरर्स की तो बॉडी कलर में मिलते हैं, लेकिन नीचे की तरफ यहाँ पर ब्लैक फिनिश का भी इस्तेमाल किया गया है। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको साइड मिरर पर ही मिलेगी। इसके अलावा लेन वॉच कैमरा भी यहाँ पर दिया गया है, क्योंकि कार के अंदर 360 डिग्री कैमरा में मिलता है। बात करें व्हील्स के बारे में, 15 इंच के रिम आपको मिलेंगे सबसे बेस वेरिएंट के अंदर, और उससे एक ऊपर जाते के साथ ही आपको 16 इंचेस के डुअल टोन में यहाँ पर कुछ इस तरीके के एलॉय मिलने वाले हैं। फ्रंट में आपको मिलते हैं डिस्क ब्रेक, रियर में ड्रम ब्रेक का यहाँ पर सेटअप दिया गया है। रूफ पर देखेंगे तो कोई भी आपको सनरूफ या फिर रूफ रेल्स की प्लेसमेंट यहाँ पर नहीं मिलने वाली है। कोस्ट कटिंग बहुत ज्यादा कार के अंदर की गई है। मिनिमम फीचर आपको मिलेंगे, लेकिन प्रैक्टिकल यूज के हिसाब से किसी भी फीचर की आपको कोई भी कमी यहाँ पर नहीं लगने वाली है। आउट कीजिए एक बार कार की रियर प्रोफाइल को, जो कि ये कुछ रहने वाली है। टेल लैम्प्स के डिजाइन को देखेंगे तो आपको पुरानी वाली जनरेशन आई ट्वेंटी की याद थोड़ी सी यहाँ पर दिलाने वाले हैं। सेंटर में बड़ा सा दिया गया है MG का लोगो, यहीं पर प्लेस है नीचे की तरफ इसका रियर व्यू कैमरा। ऊपर की तरफ स्पॉइलर पर देखेंगे कोई भी हाई माउंट स्पॉट लैम्प नहीं है। यहाँ पर ग्लास पर दिया गया है इसका high mount spot lamp, wiper, defogger सभी चीजें मिल जाती हैं। रियर में आपको चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, दो रिफ्लेक्टर नीचे की तरफ दिए गए हैं। MG3 hybrid plus की यहाँ पर बैचिंग भी आपको मिल जाती है। कार के ड्राइविंग असिस्टेंस फीचर्स के बारे में बात करें तो MG ने इसे नाम दिया है MG Pilot, जिसके अंदर हमें auto emergency braking, front collision warning, lane keep assist, adaptive cruise control, intelligent cruise assist, intelligent high beam control, blind spot detection, rear cross traffic alert, lane change warning जैसे शानदार फीचर्स हमें मिलने वाले हैं। और ऐसा नहीं है कि आपको टॉप वेरिएंट मिलेंगे, बेस वेरिएंट से ही ये शुरू हो जाते हैं। सिर्फ आपको ब्लाइंड स्पॉट डिटेक्शन और रियर क्रॉस ट्रैफिक अलर्ट ही जो है वो आपको सेकंड बेस से मिलने वाले हैं। बाकी सभी फीचर्स आपको बेस वेरिएंट से ही मिलते हैं। ये कार दिखने में तो एक हैचबैक है, लेकिन आपको बता दूँ आई ट्वेंटी और बलेनो जैसी कार्स के मुकाबले इस कार के अंदर ज़्यादा स्पेस हमें दिया गया है, क्योंकि इस कार की लेंथ ज़्यादा है। इकतालीस सौ तेरह एमएम की यहाँ पर इसकी लेंथ रहने वाली है, विड्थ है सत्रह सौ सत्तानवे एमएम की, हाइट मिलती है पंद्रह सौ दो एमएम की, पच्चीस सौ सत्तर एमएम का शानदार व्हील बेस यहाँ पर रहने वाला है। ग्राउंड क्लियरेंस थोड़ा सा आपको कम जरूर लगेगा, एक सौ अड़तालीस एमएम का सिर्फ हमें मिलता है। चेकआउट कर लेते हैं एक बार कार के बूट स्पेस को, तो यहाँ पर आपको दो सौ तिरानवे लीटर का शानदार बूट स्पेस दिया गया है। सेकंड रो को फोल्ड करने के बाद में आपको बहुत ही शानदार नौ सौ तिरासी लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, क्योंकि कार की लेंथ जो है वो मैंने पहले बताया आपको बहुत ही ज़्यादा है। अब बढ़े एक बार कार के इंटीरियर की तरफ, उससे पहले बात कर लेते हैं कार के इंजन और परफॉर्मेंस के बारे में। तो आपको मैं बता दूं 1.5 litre four cylinder hybrid petrol engine हमें इस कार के अंदर ऑफर किया जाता है। सभी वेरिएंट्स में हमें सेम मिलेगा, जो कि मैक्स पावर प्रोड्यूस करता है 75 किलोवाट की, और यहाँ पर टॉर्क हमें अच्छा खासा मिल जाता है 128 न्यूटन मीटर का, जो कि अपने सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा शानदार है। इसके अलावा एक इलेक्ट्रिक मोटर और एक बैटरी पैक भी हमें दिया जाता है, क्योंकि हाइब्रिड इंजन के साथ में आती है तो मोटर यहाँ पर मैक्स पावर प्रोड्यूस करती है हंड्रेड किलोवाट की। बात करें बैटरी पैक के बारे में, तो यहाँ पर one point eight three kilowatt hour का lithium iron ferrophosphate battery pack यहाँ पर दिया गया है। बात करें इस बैटरी पैक के चार्जिंग के बारे में, तो ये कार आती है सेल्फ चार्जिंग के साथ में, यानी कि ये कोई प्लग इन हाइब्रिड इंजन नहीं है, यानी कि इसको आपको चार्ज नहीं करना पड़ता। जब आपकी कार चलती है तो रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम के साथ में और इंजन की पावर के साथ में ये बैटरी खुद ब खुद चार्ज हो जाती है। अब आ जाते हैं कार के इंटीरियर की तरफ, और यहाँ पर आप देखेंगे MG की पुरानी आदत है, अपने कार के इंटीरियर को बहुत ही ज़्यादा लग्जरी और प्रीमियम देता है हमेशा से। उसी तरीके से इस कार के अंदर भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम और लग्जरी कार का इंटीरियर रहने वाला है। सबसे पहले देखेंगे तो ड्राइवर के लिए यहाँ पर वन इंच का H D virtual cluster display दिया गया है, जिसके अंदर हमें ड्राइविंग असिस्टेंस की सभी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। इसके अलावा आपको फ़ोन, म्यूजिक और अदर इंफोटेनमेंट सिस्टम के सभी ऑप्शन आपको इसके मीटर में ही मिल जाते हैं। ट्रिप मीटर, ओडोमीटर, इसके अलावा क्या कुछ रेंज अभी है, पावर स्टेटस क्या कुछ है, एनर्जी फ्लो क्या है, सभी जानकारी आपको इसके मीटर में ही मिलने वाली है। बात करें इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में, तो यहाँ पर 10.25 इंचेस के बड़े साइज का इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है, जिसके अंदर हमें wirelessly Android Auto, Apple CarPlay सभी चीज़ें मिलने वाली हैं। और इन्हीं सब चीज़ों के साथ में आपको कार के अंदर 360 डिग्री कैमरा भी मिल जाता है। यहाँ पर क्वालिटी आप चेकआउट कर सकते हैं क्या कुछ मिलती है। इसके अलावा चेकआउट करेंगे कार के सेंट्रल कंसोल को, तो यहाँ पर आपको एसी के सभी कंट्रोल्स मैनुअल में मिलने वाले हैं। होम के लिए एक स्विच दिया गया है, वॉल्यूम के लिए कंट्रोल्स मिल जाते हैं। इसी के नीचे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप के लिए एक स्विच भी दिया गया है। थोड़ा सा और नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको एक बारह वोल्ट का सॉकेट और यूएसबी पोर्ट्स भी दिए गए हैं। वायरलेस चार्जिंग कोई भी आपको नहीं मिलती है। दो कप होल्डर्स यहाँ पर जरूर मिल जाते हैं। अब नजर डालेंगे एक बार सेंट्रल कंसोल पर, तो यहाँ पर एक डायल दिया गया है ड्राइव, न्यूट्रल और रिवर्स मोड में शिफ्ट करने के लिए। बात करें ट्रांसमिशन की, थ्री स्पीड का हाइब्रिड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन यहाँ पर यूज किया गया है। इसके अलावा साइड में देखेंगे तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक, इसके अलावा ऑटो होल्ड के लिए एक स्विच भी दिया गया है। ओवरऑल काफी ज्यादा प्रीमियम फिनिश आपको इसकी फर्स्ट रो में मिलने वाली है। बात करें सेकंड रो की, तो कोई भी एसी वेंट्स आपको ऑफर नहीं किए जाते हैं। सेकंड रो में थ्री एडजस्टेबल हेडरेस्ट यहाँ पर जरूर दिए गए हैं। बात करें इस कार की टॉप स्पीड के बारे में, तो 170 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड आपको इस कार में ऑफर की जाती है। जीरो से 100 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड को रीच कर लेती है ये सिर्फ एट सेकंड्स में। अब हाइब्रिड व्हीकल के कई सारे फायदे हो जाते हैं। एक तो इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरह आपको जगह जगह उसे चार्ज नहीं करना पड़ता है। सीएनजी में जिस तरीके से आपको बार बार रिफिल कराना पड़ता है वो परेशानी आपको नहीं होती है।
एक आपको पेट्रोल इंजन के साथ में शानदार परफॉर्मेंस तो मिलती ही है, इसी के साथ में हाइब्रिड होने के बाद में यहाँ पर आपको माइलेज शानदार मिल जाता है, जिसकी वजह से आपको कोई भी परेशानी नहीं होती और ये इन्वायरमेंट के लिए भी काफ़ी ज़्यादा सेफ़ है, फ्यूल इकोनॉमी ज़्यादा मिलती है। इसी के अलावा CO2 का इमिशंस भी काफ़ी ज़्यादा कम होता है एक हाइब्रिड व्हीकल में। किसी भी नज़रिए से अगर आप देखते हैं तो एक हाइब्रिड व्हीकल काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल है एक इलेक्ट्रिक या फिर सीएनजी कार के मुकाबले। अब बात कर लेते हैं इस कार में आने वाले वेरिएंट्स के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इस कार के अंदर हमें तीन वेरिएंट्स मिलने वाले हैं। सबसे पहला है स्टैंडर्ड, उसके बाद में है कंफर्ट और थर्ड सबसे टॉप एंड वेरिएंट है लग्जरी। ये तीन वेरिएंट हमें इस कार में मिलने वाले हैं। बात करूं सबसे बेस वेरिएंट के बारे में तो अभी तक जो उसकी एक्सपेक्टेड प्राइस बताई जा रही है वो रहने वाली है छः लाख रुपए के करीब में एक्स शोरूम। और बात करें टॉप एंड वेरिएंट की तो वहाँ पर 9 से 10 लाख या फिर 11 लाख तक भी टॉप एंड वेरिएंट की प्राइस यहाँ पर जा सकती है। इसके अलावा बात करें लॉन्चिंग डेट के बारे में तो 2024 में तो ये कार बिल्कुल भी लॉन्च नहीं होने वाली है। हाँ, 2025 में MG इस कार को इंडिया के अंदर ज़रूर लॉन्च करने वाला है। तो आपको ये कार कैसे लगी, इस कार के लिए आप 2025 तक वेट करने के लिए तैयार हैं या फिर नहीं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और प्रेस कर दें बेल आइकन को।